चैनल मेरा नाम है मृदुला और आज का हमारा टॉपिक है हेमोपोइसिस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेमोपोइसिस है, वो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि ब्लड के जो फॉर्म एलिमेंट्स जैसे कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स जो होते हैं वो डेवलप करते हैं। जो हेमोपोइसिस है उसका प्राइमरी लोकेशन बर्थ से पहले आपका होता है एम्ब्रियो के योक सैक में, और फिर बाद में वो लिवर, स्प्लिन, थाइमस और लिम्फ Notes में फिटस के होने लगता है, ठीक है। और बर्थ के पहले ही लास्ट थ्री मंथ्स में ये आपका फिर फाइनली रेड बोन मैरो में होता है, और बर्थ के बाद ये आपको कंटिन्यू रहता है as a source of blood cells, और, और ये आपके थ्रू आउट लाइफ भी रेड बोन मैरो में ही आपका ये हेमोपोइसिस के थ्रू फॉर्म्ड एलिमेंट्स का फॉर्मेशन होता रहता है। रेड बोन मैरो जो है वो हाईली वस्कुलराइज्ड कनेक्टिव टिश्यू होता है और बेसिकली ये आपका प्रेजेंट होता है एक्सियल स्केलेटन, पेक्टोरल और पेल्विस गर्डल के बोन्स में और प्रॉक्सिमल एपिफाइसिस ह्यूमरस और फ्यूमर के बोन्स में। अबाउट आपका 0.5 से लेके 0.1 percent of red bone marrow cells जो होते हैं वो आपको डिराइव होते हैं मेसेनकाइम से, और इसीलिए उनको प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स या फिर हेमोसाइटोब्लास्ट कहते हैं। ये जो प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स होते हैं वो फर्दर आपको two types of cell produce करते हैं, माइलॉइड स्टेम सेल्स और लिम्फॉइड स्टेम सेल्स। ये जो माइलॉइड स्टेम सेल्स होते हैं वो धीरे धीरे आपके रेड बोन मैरो में डेवलप करते हैं और उससे आपको red bone cells, platelets, monocytes, neutrophils, eosinophils और बैसोफिल्स प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, या उसमें डेवलप होते हैं। जो लिम्फॉइड स्टेम सेल्स होते हैं वो तो अपना डेवलपमेंट रेड बोन मैरो में स्टार्ट करते हैं, लेकिन कंप्लीट उनका जाके होता है लिम्फेटिक टिश्यू में, ठीक है, और ये वहां पे ये लिम्फोसाइट्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। ये जो हीमोपोइसिस प्रोसेस होता है उस टाइम पे क्या होता है कि कुछ माइलॉइड सेल्स जो होते हैं, मतलब ये माइलॉइड सेल्स जो वो प्रोड्यूस हुए हैं वो आपको फर्दर डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं प्रोजेनिटर सेल्स में, और जो बाकी rest of the myeloid stem cells होते हैं और लिम्फॉइड स्टेम सेल्स होते हैं वो डायरेक्टली आपको प्रिकर्सर सेल्स में, आ, में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये प्रिकर्सर सेल्स आपको फर्दर डिवाइड नहीं करते हैं और their respective अपने सेल्स में वो ग्रो करते हैं। तो ये जो प्रोजेनिटर सेल्स होते हैं वो आपको उससे भी ज़्यादा स्पेसिफिक एलिमेंट्स ऑफ ब्लड का फॉर्मेशन करते हैं, और उनमें से जो कुछ होते हैं उनको कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट्स बोलते हैं, यानी कि सी एफ यू एस। और इनके जस्ट आगे आपका एब्रिवेशंस लगा होता है जो कि ये इंडिकेट करता है कि कौन सा मेच्योर एलिमेंट ब्लड का वो प्रोड्यूस करेगा। उसके बाद जब ये प्रोजेनेटर सेल्स जो होते हैं वो आपको सीएफयू प्रोड्यूस कर देते हैं और जो रेस्ट माइलॉइड सेल्स होते हैं वो आपके प्रिकर्सर सेल्स फॉर्म करते हैं। तो वो ये जो प्रिकर्सर सेल्स वो प्रोड्यूस होते हैं और इन प्रोजेनेटर सेल्स से के सीएफयू से जो फर्दर आपके एलिमेंट्स प्रोड्यूस होते हैं मतलब सेल्स प्रोड्यूस होते हैं, वो आपके प्रिकर्सर सेल्स जाने जाते हैं और इनको हम ब्लास्ट भी कहते हैं। कुछ अदर फर्दर सेल डिविजन्स होते हैं जिसमें कि वो अपने एक्चुअल फॉर्म्ड एलिमेंट्स जो होते हैं ब्लड के, उनमें डेवलप हो जाते हैं। ये जो हेमोपोइसिस सिस्टम होता है मतलब प्रोसेस होता है, वो आपके कुछ हार्मोन्स के थ्रू रेगुलेटेड होता है जो कि उसके डिफ्रेंसिएशन और प्रोलिफरेशन को कंट्रोल करते हैं इन प्रोजेनिटर सेल्स के। और इन हार्मोन्स को हम हेमोपोइटिक ग्रोथ फैक्टर्स कहते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला होता है वो है एरिथ्रोपोइटिन, जो कि आपको जो रेड बोन सेल्स प्रिकर्सर्स होते हैं उनके नंबर को इंक्रीज करता है और ये आपको प्राइमरली आपके किडनी में प्रोड्यूस होता है। हार्मोन है वो है थ्रोम्बोपोइटिन, जो कि आपको लिवर में प्रोड्यूस होता है और ये प्लेटलेट्स यानी कि थ्रोम्बोसाइट के फॉर्मेशन को स्टिमुलेट करता है मेगा कैरियोसाइट से। थर्ड जो है वो है साइटोकाइनिन्स। ये आपके स्मॉल ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं जो आपको को अलग अलग सेल से प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कि red bone marrow cells, leukocytes, macrophages, fibroblast और एंडोथेलियल सेल्स। ठीक है, ये जो साइटोकाइनिन्स होते हैं वो आपको प्रोजेनिटर सेल्स जो कि आपका रेड बोन मैरो में होता है उनके प्रोलिफरेशन को यानी कि फर्दर डिवीजन को ये स्टिमुलेट करते हैं और साथ में ही जो सेल्स की एक्टिविटीज होती है जो कि आपके नॉन स्पेसिफिक डिफेंस और इम्यून रिस्पॉन्सेज से रिलेटेड होती है उनको ये रेगुलेट करते हैं। अब हम एक फ्लो चार्ट से देखते हैं कि कैसे आपका हेमोपोइसिस प्रोसेस होता है। पहले आपका रेड बोन मैरो में प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स होते हैं, फिर वहां से वो फर्दर डिवाइड होके आपकी माइलॉइड स्टेम सेल्स और लिम्फॉइड स्टेम सेल्स का फॉर्मेशन करते हैं। ये जो माइलॉइड स्टेम सेल्स होते हैं इनमें से कुछ आपके कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट्स में कन्वर्ट होते हैं और कुछ डायरेक्टली आपके एज अ प्रिकर्सर डेवलप होते हैं। तो यहाँ पे माइलॉइड स्टेम सेल से आपको सी एफ यू ई मिला है, जिससे कि आपको प्रो एरिथ्रोब्लास्ट मिलता है, फिर रेटिकुलोसाइट्स मिलते हैं और फिर रेड बोन सेल्स यानी कि एरिथ्रोसाइट का फॉर्मेशन होता है। सेकेंड जो है वो सी एफ यू मेग होता है, जो कि मेगा कैरियोब्लास्ट में डेवलप होता है। उसके बाद मेगा कैरियोसाइट और फिर फाइनली आपको प्लेटलेट्स यानी कि थ्रोम्बोसाइट मिलता है। थर्ड जो है वो ये है आपका प्रिकर्सर।
ये जो है वो इओसिनोफिलिक माइलोब्लास्ट प्रोड्यूस करता है, जो कि फाइनली आपको इओसिनोफिल प्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट जो है माइलॉइड स्टेम सेल से आपको बेसोफिलिक माइलोब्लास्ट मिलता है, जिससे कि बेसोफिल मिलता है। और उसके बाद नेक्स्ट है आपका सी एफ यू जी एम, यानी कि ये आपको माइलोब्लास्ट और मोनोब्लास्ट का फॉर्मेशन करता है। माइलोब्लास्ट जो है फर्दर न्यूट्रोफिल में और न्यूट्रोफिल और बेसोफिल और इओसिनोफिल मिलके आपके ग्रैनुलर ल्यूकोसाइट का फॉर्मेशन करते हैं। ये फर्दर जो आपका माइलॉइड स्टेम सेल से मोनोब्लास्ट मिला है वो मोनोसाइट्स और फर्दर मैक्रोफेजेस में डेवलप होते हैं। यहाँ पे जो सेकंड डिवीजन है लिम्फोइड स्टेम सेल्स, ये फर्दर आपके टू कैटेगरीज में डिवाइड, थ्री कैटेगरीज में डिवाइड होते हैं, टी लिम्फोब्लास्ट, बी लिम्फोब्लास्ट और एनके लिम्फोब्लास्ट। एनके लिम्फोब्लास्ट से आपको नेचुरल किलर सेल्स मिलते हैं, बी लिम्फोसाइट से आपको बी लिम्फोसाइट बी सेल और फाइनली आपको प्लाज्मा सेल और टी लिम्फोसाइट से आपको टी लिम्फोसाइट यानी कि टी सेल्स मिलते हैं। और यहाँ पे जो ये आपके monocytes, T lymphocytes, B lymphocyte और नेचुरल किलर सेल्स है वो आपके ए ग्रैनुलर ल्यूकोसाइट्स होते हैं। तो इस तरह से ये पूरा प्रोसेस हेमोपोइसिस का होता है, जिससे कि आपके ब्लड के फॉर्म्ड एलिमेंट्स यानी कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स का फॉर्मेशन होता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और कमेंट करें। Thank you for watching.